Good evening friends, I hope you enjoying your weekends. तो एक बहुत धमाकेदार न्यूज़ आई है जो मुझे लगा कि मुझे बहुत जल्दी शेयर करनी चाहिए आपके साथ। बहुत बहुत ज़्यादा धमाकेदार न्यूज़ है। मुझे लगता है कि स्ट्रेट अवे स्ट्रेट अवे उसका इफेक्ट पड़ेगा crude oil की प्राइस पे मंडे को। बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ है, उसके बारे में बात करेंगे, क्या है वो चीज़, उसके बारे में डिटेल में एनालिसिस करेंगे और उसका प्राइस पे क्या इंपैक्ट होने वाला है उसके बारे में भी हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो अगर आप चैनल पे, उसके बाद हम मंडे के intraday लेवल्स क्या रहेंगे, मंडे की क्लोजिंग क्या रहेगी, फ्यूचर में शॉर्ट टर्म पोजिशनल ट्रेड क्या रहेंगे, पोजिशनल ट्रेड कैसी रहेगी, टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे, ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज वगैरह बहुत सारी चीज़ों का एनालिसिस करेंगे। तो that will be a complete combo package for you. You you gonna get a good intraday levels for Monday, positional trade as well as skill and knowledge. तो यहाँ कॉम्बो रहेगा गाइस, अपने इस वीकेंड को ढंग से यूटिलाइज करिए और थोड़ा एजुकेट होइए। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो वो क्या न्यूज़ है, उससे उस न्यूज़ से जानने के पहले मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ दोस्तों। जो भी crude oil में ट्रेड करते हैं, मैंने अक्सर ये देखा है guys, I am always with the common investors because मैं खुद भी एक कॉमन इन्वेस्टर हूँ, तो मुझे हमेशा से लगता है कि मुझे कॉमन इन्वेस्टर्स के बारे में ज़्यादा कुछ करना चाहिए। ये जो मैंने स्टडी की है, तो अक्सर लोग कमोडिटीज़ में हारते हैं। मैंने काफ़ी स्टडी की, मैंने कहा यार चलो यार स्टडी तो करते हैं यार, ऐसा क्यों होता है। सब लोग जानते हैं कि कमोडिटीज़ में बहुत लोग हारे हैं, लेकिन कुछ लोग करोड़पति बन गए, कुछ लोग अरबपति बन गए। तो मैं इस पर बहुत तरीके से केस स्टडी की। जो लोग मार्केट में लेवल्स पे टाइम बिताते हैं ना, मैंने इस जो थीसिस करने में टाइम निकाला और मुझे ये आउटपुट आया दोस्तों कि सबसे बड़ा चीज़ तो आपको भी पता है कि डर, एक तो जो डर वाली चीज़ है ना, ये जानते हुए भी लोगों को कि डर ही सबसे बड़ा बिजनेस है बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स का, जो छोटे इन्वेस्टर्स को लूटते हैं। तो ध्यान रखिए दोस्तों, आपको पैनिक नहीं होना है। अगर मार्केट में आप कमोडिटीज में आए तो आपको ये समझ लेना चाहिए, जैसे ही आप कमोडिटी मार्केट में ट्रेड करते हैं तो ट्रेड करते हैं तो आप समझ जाइए कि वॉलेटिलिटी तो आएगी। Commodity is all about volatility. अगर आप ये जानते हुए कमोडिटीज में आ रहे हैं और उसके बाद आप तीन या चार पॉइंट की वॉलेटिलिटी भी नहीं सह सकते, तो फिर मुझे लगता है you are doing a wrong business, right? So that is a conflict कि जो चीज़ आपको पता है कि नहीं करनी चाहिए वो भी आप जानबूझ के कर रहे हैं और वहाँ पे पैसा आ रहा है। So that is really very stupidity. तो गाइज ये ना करें, ठीक है ना। अब मैं बता देता हूँ कि वो कौन कौन सी, वो कौन सी न्यूज़ है ये जिसका आपको बेसब्री से इंतजार है। बहुत धमाकेदार न्यूज़ है दोस्तों। मुझे लगता है वो न्यूज़ सुनने के बाद आपके रोंगटे या your finger cross, you know, finger cross हो जाएगी आपकी, आपके सरों के बाल है ना, रोंगटे वगैरह सब खड़े हो जाएंगे। चलिए बात कर लेते हैं। ये देखो, ये आपको टेप दिख रहा है कि US begin SPR repurchase program is oil price crash. हम सब तो जानते हैं कि you know US ने शायद 90 के आसपास अपने SPR इंट्रोड्यूस किए थे because OPEC का प्रोडक्शन कटा गया था, तो मार्केट में सप्लाई को मेंटेन करने के लिए यूएस ने अपनी SPR जो स्ट्रैटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स होते हैं किसी भी कंट्रीज के, उन्होंने मार्केट में उतार दी। उसके बारे में काफ़ी चर्चा भी थी उस समय, इलेक्शंस भी हो रहे थे इसके अपने, और बाइडन वाइडन पे बोला भी जा रहा था कि सर इसने अब अमेरिका की जो सेफ्टी सिक्योरिटी वो मार्केट में डाल दी है।
बट अगर आप मुझसे पूछे ऑनेस्टली ईमानदारी से, देखिए पब्लिक अलग तरीके से सोचती है, ठीक है ना, पॉलिटिक्स अलग चीज होती है, क्योंकि देखो पब्लिक को कुछ पता नहीं होता है कि पब्लिक को तो ये दिखता है कि भाई बाइडन ने रशिया पे युद्ध छोड़ दिया मतलब बाइडन स्ट्रांग है। नहीं, कूटनीति ऐसे नहीं होती। कूटनीति होती है कि बिना युद्ध किए युद्ध जीत जाए। सो आई मतलब मुझे लगता है कि बाइडन ने बहुत अच्छा किया। हालांकि पब्लिक में उसका बोलते हैं कि वो अच्छा नहीं कर रहा, ये नहीं कर रहा, लेकिन पब्लिक का एक अपना अलग स्टेट्स होता है। पब्लिक कभी नहीं जान सकती कि पॉलिटिक्स क्या होती है, डिप्लोमेसी क्या होती है, कहाँ पे क्या करना चाहिए। पब्लिक को तो सिर्फ स्टेट पे दिखना चाहिए कि क्या आउटपुट आ रहा है, बस उसका मतलब, उसको और किसी से मतलब नहीं है। तो मुझे लगता है जब बाइडन ने एसपीआर जो उतारे ना, वो एक हिट फॉर्मूला था। आज ये देखिए, अगर वो एसपीआर नहीं उतारते ना तो अमेरिका की हालत खराब हो जाती, crude oil की प्राइसेस, इंडिया की हालत खराब हो जाती, crude oil की प्राइसेस ऊपर जाती है। लेकिन एसपीआर उतारने की वजह से मार्केट क्रैश हुआ। अब वही चीज आ रही है कि जब मार्केट इतना क्रैश हो गया है, मार्केट ऑलमोस्ट अगर थोड़ा सा और मतलब टेन परसेंट और क्रैश हो जाए तो मार्केट उसी प्राइस पे आ जाएगा जहां से रशिया यूक्रेन वॉर जब स्टार्ट नहीं हुआ था, जब स्टार्ट हुआ था at the beginning you know, तो उसी पॉइंट पे आ जाएगा। तो मुझे लगता है कि ये बेस्ट टाइम है और इसीलिए शायद US started SPR repurchase program is oil price case. ये न्यूज आई है, आप इस न्यूज में कितनी सच्चाई है वो न्यूज को पढ़ने के बाद मैं आपको इंटरप्रिटेट करके बताऊंगा कि ये वास्तव में सच हो सकता है और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, अगर सच है तो क्यों सच है, उसके बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं इंग्लिश में कर लेता हूँ, फिर मैं आपके लिए हिंदी में कर लूंगा। The USA EI reported as 4.7 million barrel of crude oil left the strategic petroleum reserves in the week ending December 9. But now the United States has started the process of refilling the nation's SPR, while 3 billion barrel is far cry from 21111. ठीक है, the administration said at the beginning of this it was looking at the whole. तो देखिए, सबसे पहले तो एक चीज बताता हूँ मैं आपको, ये जो एसपीआर वाली जो स्ट्रैटेजी होती है ना, मुझे लगता है कि ये पब्लिक को बोल के नहीं बताई जाती कि हम एसपीआर रिपर्चेज करने वाले हैं। अगर आप पब्लिक को बोल के बताओगे तो वो अपना एसपीआर रिपर्चेज नहीं कर पाएंगे। आप समझ रहे हैं मेरी चीज, ठीक है ना। तो ये चीज एक तो मार्केट में बताने वाली चीज नहीं है, राइट, ठीक है ना। अगर इन्होंने इन्फॉर्मेशन आई तो हो सकता है इन्होंने पहले से स्टार्ट कर दिया, जो कि मुझे लग नहीं रहा है, क्योंकि अगर पहले से स्टार्ट किया होता तो एक अच्छा खासा उछाल आना चाहिए, लेकिन वो नहीं आया, राइट। तो ये मार्केट में बता के कि भाई हम एसपीआर रिपर्चेज करने वाले हैं, अपनी एसपीआर रिपर्चेज की जो स्ट्रैटेजी है उसको हैम्पर नहीं करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल। आप समझ रहे हैं मेरी चीज को। तो अब जो ये कह रहा है कि एसपीआर रिपर्चेज होने वाला है, तो क्या सच में अब एसपीआर रिपर्चेज होने वाला है? तो हम जान लेते देखो एसपीआर रिपर्चेज होने के क्या-क्या आइडियल कंडीशन हो सकती है। अगर मैं आपसे पूछूं कि अमेरिका को जो अपनी एसपीआर है वापस से रिपर्चेज, मतलब बाईबैक वाला हो गया जिसे अपनी निफ्टी इक्विटी में करते हैं, वो कब करना चाहिए, तो क्या एक राइट टाइम है? तो मुझे लगता है कि यस, बिल्कुल राइट टाइम है ये, क्योंकि देखो इन्फ्लेशन है, ठीक है ना, हो सकता है कि हो सकता है वो थोड़ा और नीचे करे, यहाँ पे यहाँ पे रिपर्चेज ना करके थोड़ा सा मतलब ये जो आपकी crude oil की प्राइसेस है दो तीन डॉलर और नीचे चला जाए, वहां जाके परचेज करें, ऐसा हो सकता है, ठीक है ना, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, राइट। लेकिन मुझे लगता है कि ऑन एंड ऑल हो सकता है सेवेंटी वन पे रिपर्चेज करें, राइट। बट मुझे लगता है कि जो न्यूज़ है उसका सेंटिमेंटल इफेक्ट तो पड़ेगा, क्योंकि ये हमें नहीं पता कि अंदर खाने वो कब रिपर्चेज कर रहे हैं, क्योंकि ये तो हम यहाँ पे बता नहीं सकते हैं। क्योंकि देखो मैं अपनी स्ट्रैटेजी, मार्केट की स्ट्रैटेजी, मान लो मैंने अपना धंधा खोल रखा है, ठीक है ना, मैंने अपनी शॉप खोल रखी है, मेरा बिजनेस स्ट्रैटेजी है जिसकी वजह से मैं करोड़ों अरबों कमा रहा हूँ, तो आपको क्या लगता है वो स्ट्रैटेजी मैं पब्लिक के सामने रख दूंगा?
पब्लिक के सामने रख दूंगा कि भाई मैं इतने करोड़ों रुपए कमा रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, ऐसा तो नहीं करूंगा ना मैं, क्योंकि ये तो मेरे ही मतलब कु-, कुल्हाड़ी पे you know लात मारने वाली बात हो गई मेरी, राइट? कुल्हाड़ी पे लात मारने वाली बात हो गई ना, हुई कि नहीं हुई? तो वही वाली चीज़ है, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से ऐसा कोई करता नहीं है, तो इसके पीछे कहीं ना कहीं स्ट्रैटेजी होगी, ठीक है ना। लेकिन उससे हमको कोई मतलब नहीं है, सेंटिमेंटल इफेक्ट जरूर पड़ेगा मंडे को एटलीस्ट, क्योंकि देखो जो ये बहुत बड़ी न्यूज़ है, आपको पता है, इसी न्यूज़ की वजह से crude oil नीचे गया था, तो ये अगर crude oil रिवर्स होता है तो मुझे लगता है कि उसकी वजह से वापस से रिवर्स भी हो सकता है crude oil यहाँ पे। तो गाइस सावधान रहिएगा, मंडे को, सोमवार को होने वाला है धमाका, हो सकता है धमाका। लेकिन अब आप मुझसे पूछोगे कि सर सोमवार को क्या करें, अब आपका अगला क्वेश्चन होगा सर सोमवार को क्या करें, तो देखिए मैं बता देता हूँ दोस्तों, पहले चार्ट पे जाने से पहले मैं सोमवार को बता देता हूँ कि यहाँ पे हमारी रहेगी स्ट्रैटेजी। देखिए ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी जो आपको कोई नहीं बताता, किसी यूट्यूब चैनल पे आपको नहीं बताया जाएगा कि स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजी का मतलब ही नहीं उनको, उनको सिर्फ अपने लेवल देने हैं कैंडलस्टिक पे, राइट। तो यहाँ पे मैं स्ट्रैटेजी बताऊंगा आपको। सबसे पहले तो मैं लेवल्स बता देता हूँ यहाँ आपको crude oil के। देखो 74.5 है, जैसा कि मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भी बोला था, ठीक है ना, जो मेरे प्रीमियम मेंबर्स हैं, 74.50 है ना अभी, तो जब तक ये 75.5 के ऊपर नहीं जाता किसी भी तरह की कोई बुलिश, अ, मूवमेंट होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है यहाँ। लेकिन अगर 75.5 को क्रॉस करता है तो मुझे लगता है कि उसके बाद डायरेक्टली आपको 78 के लेवल्स यहाँ पे आते हुए आपको ईजिली दिख सकते हैं। क्वाइट चांसेस है कि आपको दिख सकते हैं 78 के लेवल। लेकिन अगर यहाँ से नीचे गया और 73 के नीचे गया तो मुझे लगता है कि वापस से 71, 70 के लेवल्स आपको यहाँ पे आते हुए दिख सकते हैं, ठीक है ना। अब आप बात कर लेते हैं पहले इंडियन मार्केट की, फिर मैं आपको स्ट्रैटेजी बताऊंगा। स्ट्रैटेजी बड़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, ये वीडियो यहाँ पे स्किप मत कर दीजिएगा। देखो 6186 है ये, मुझे लग रहा है कि देखिए यहाँ पे अगर जो लेवल्स आपको दिख रहे हैं, मैं अगर यहाँ पे बात करूँ तो मैंने पहले भी देखो व्हाट्सएप ग्रुप में भी बोले हैं, ठीक है ना गाइस। यहाँ पे मैं आपको चार्ट भी बता देता हूँ ताकि आपको लगेगा कि भाई मैं लेवल कैसे दे रहा हूँ। देखो 1 वीक का चार्ट देख लो आप यहाँ पे, ठीक है ना, और ये 1 मंथ का चार्ट है यहाँ पे, राइट। तो 1 वीक का चार्ट है, 1 मंथ का चार्ट बता दिया। देखो उसके हिसाब से 3 महीने का चार्ट, काफी लोग मुझसे पूछते हैं सर आपका जो ये नॉर्मल चार्ट देखने का तरीका किस पे। देखो आई लव फिबोनाची सीरीज और मेरे एनालिसिस के हिसाब से Fibonacci series is the best way to understand, but उसके अलावा भी मेरे पास काफी सारी चीजें होती है जो मैं अभी आपको यहाँ बताऊंगा नहीं, ठीक है ना। कुछ चीजें गुप्त ही रहनी चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए 6186 है, राइट। एंड, uh, ये देखिए यहाँ पे जो लेवल है ना, जब तक ये 6320 के लेवल को क्रॉस नहीं करता मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई भी बुलिश पैटर्न बनेगा। और जो सबसे अच्छा बुलिश पैटर्न बनेगा वो बनेगा 6460 के ऊपर। अगर ये 6460 के ऊपर क्रॉस कर जाता है तो यकीन मानेगा बहुत बड़ा उछाल आएगा। मुझे लगता है हो सकता है 6700 6800 पे भी चले जाए। तो कल का अब बात कर लेते हैं हमारी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी। आप पूछेंगे सर आप ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी बता दीजिए, तो देखिए धमाकेदार स्ट्रैटेजी मंडे को है ना। और गाइज कभी भी जो भी मैं स्ट्रैटेजी दूं ना उसको कॉपी करने की कोशिश ना करिए। अक्सर लोग क्या करते हैं, मेरी स्ट्रैटेजी को कॉपी कर देते हैं, क्योंकि कॉपी करने से क्या होता है, आप कॉपी तो कर लेते हैं लेकिन आपको कहाँ करना चाहिए वो आपको समझ नहीं आता। वो चीज़ बोलते हैं ना, जैसे, अ, आप कोई गणित है, गणित को रट लिया आपने, फिजिक्स को रट लिया, लेकिन रट तो लिया, ठीक है ना। अब उसके बियॉन्ड अगर कुछ चीज़ आएगी जहाँ पे दिमाग लगाना पड़ेगा तो वो रट्टा वाला काम नहीं आएगा आपके। तो लोग कॉपी कर लेते हैं और हर जगह ही इसको कॉपी करने लगते हैं, किसी भी कंडीशन में you know इसको लगाते रहते हैं, ये करते रहते हैं, वो करते रहते हैं। तो थोड़ा प्रॉब्लम वाली बात है यहाँ पे, है ना। तो इसमें क्या करना है आपको, इसमें आपको ये देखना है कि भाई कहाँ पे किस कंडीशनल किस कंडीशन पे आपको स्ट्रैटेजी लगानी है। तो मैं स्ट्रैटेजी रिवील कर देता हूँ क्या करना है। ये हमारी रहेगी स्ट्रैटेजी गैप अप और गैप डाउन की। अब मैं बताता हूँ गैप अप गैप डाउन की स्ट्रैटेजी। देखिए अगर कल मार्केट यहाँ पे गैप अप होता है, ध्यान सुनिए दोस्तों, अगर कल मार्केट गैप अप होता है, क्योंकि ये जो ये न्यूज़ आई थी ना दोस्तों, ये आई न्यूज़ रात को, अगर हम इसको आईएसटी में चेंज करें तो ये न्यूज़ आई रात की बारह, बारह बजे के आसपास न्यूज़ आई। तो ऐसा हो नहीं सकता कि भाई उसका इफेक्ट इमीडिएटली पड़ जाए और हमको देखने को मिल जाए। तो मैंने जब इंटरनेशनल crude oil देखा तो वहाँ पे कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं था, बट मंडे क्योंकि 12 बजे न्यूज़ के बाद सब लोग मोस्टली जो भी intraday वाले होते हैं वो निकल जाते हैं 12 बजे के बाद, राइट। वो ज़्यादा करते हैं नहीं, उसके बाद डिलीवरी वगैरह या इस तरह के कोई लेवल्स आ जाते हैं तो वो लोग करते हैं, राइट। तो इसमें देखिए अभी आप मुझसे पूछेंगे ना तो मेरे हिसाब से अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो मुझे लग जाएगा कि मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो इसने अच्छा लिया है इस न्यूज़ को लेके, और उनको भी लगा कि SPR परचेज किया जाएगा तो हो सकता है ये बहुत ज़्यादा लिफ्ट हो जाए। अगर गैप अप ओपनिंग होती है मार्केट में then definitely it can go, मुझे लगता है कि 6300 सब तोड़ देगा, हो सकता है 6455 भी तोड़ दे मंडे को अगर गैप अप ओपनिंग होती है। लेकिन अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो मुझे लगता है कि वहां पे आपको है ना गैप डाउन ओपनिंग में भी मैं पॉजिटिव रह सकता हूँ। गैप डाउन ओपनिंग होती है तो आपको कुछ नहीं करना, आपको वेट करना है। गैप डाउन ओपनिंग में आपको शॉर्ट नहीं करना, मतलब नीचे के लेवल्स नहीं लेने हैं। गैप डाउन ओपनिंग में आपको क्या करना है, वहां पे वेट करना है, वेट करके देखना है कि भाई गैप डाउन, भाई गैप डाउन क्या वापस से रिकवर होता है। अगर रिकवर होके ऊपर चला जाता है तो फिर से आप ऊपर की पोजीशंस ले सकते हैं। तो हमारी रहेगी gap up and gap down वाली स्ट्रैटेजी। तो मैं डिस्क्लेमर दे देता हूँ, this channel is only for educational purpose. यहाँ पे किसी भी तरह की बाय सेल की रिकमेंडेशंस नहीं दी जाती है। अगर आपको कोई ट्रेड करना है तो या तो आप सर्टिफाइड सेबी एडवाइजर से कंसल्ट करें या खुद की रिसर्च करके ट्रेड करें, क्योंकि आपके प्रॉफिट लॉस के लिए आप ही जिम्मेदार, बिल्कुल जिम्मेदार नहीं हूँ। I am not certified SEBI advisor, I am not certified any kind of financial advisor. जाते जाते एक मॉरल ड्यूटी हमारी जो मुझे बोलने पड़ती है और मुझे लगता है कि सबको फॉलो करना चाहिए कि सेबी की गाइडलाइन को फॉलो करेगा इस कभी भी कोई भी मैनिपुलेटेड न्यूज़ और पंटरबाज न्यूज़ you know ना लिखे। कोई भी अगर ऐसी न्यूज़ लिखता ना कि I got a confidential news blah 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 blah, first of all ऐसा लिखना ही गलत है, एक लीगल नहीं है। अगर कोई ऐसा लिखता है तो समझ लीजिए कि वो आदमी पंटरबाज है। और अगर मान लो आपको कोई न्यूज़ आती है व्हाट्सएप टेलीग्राम पे तो आप उसकी ऑथेंटिसिटी चेक करिए। जाने अनजाने में भी, बिना जाने अनजाने में कोई भी पंटरबाजी वाली न्यूज़ को आगे फॉरवर्ड ना करें, क्योंकि उससे काफ़ी सारे कॉमन इन्वेस्टर्स को प्रॉब्लम होती है। हो सकता है कोई दूसरा कॉमन इन्वेस्टर आपको भी गलती से वो मैं, अ, इस तरह की न्यूज़ फॉरवर्ड कर दे और आपको भी काफ़ी बड़ा नुकसान हो जाए। नुकसान बहुत इनडायरेक्टली होते हैं जो आपको हो सकता है पता भी नहीं चले, ठीक है ना। लोग डोवरी ले लेते हैं और डोवरी को लगता है कि चलो मार्केट में ट्रेंड है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसके क्या इम्प्लीकेशंस होते हैं आप सोच भी नहीं सकते, राइट। तो जो भुगतता है उसी को पता चलता है। तो मैं यही आपसे निवेदन करूंगा कि आप भी अगर कॉमन इन्वेस्टर्स हैं तो प्लीज़ कॉमन इन्वेस्टर की मदद करें, क्योंकि आप मदद करेंगे तो वो भी मदद करेंगे। कोई भी न्यूज़ आए उसको 5 प्लेटफॉर्म पे चेक करिए। हमारे पास काफ़ी सारी ऑथेंटिक वेबसाइट है, अगर वो न्यूज़ उस पर अवेलेबल होती है मल्टीपल, अ, प्लेटफॉर्म पे, then we can say okay most probably this can be authentic news.
लेकिन अगर वो सिर्फ टेलीग्राम व्हाट्सएप पे आती है, आपको मूर्ख बनाने वाली चीज़। लेकिन जब मैं इसको बोलता हूँ तो काफ़ी सारे लोग मुझे बोलते हैं कि सर कॉन्फिडेंशियल न्यूज़ हमेशा ऐसी आती है, सारे वेबसाइट प्लेटफॉर्म पे नहीं आती, अगर आएगी तो उसका सभी फ़ायदा उठा लेंगे। यही कह के लोग हमको बोलते हैं कि ये हमारे पास कॉन्फिडेंशियल न्यूज़ आई है, इसको ले लीजिए। तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग सोचते हैं कि भाई ज-, इससे पहले कि ये वेबसाइट पे पब्लिश हो पहले ही हम उठा ले ताकि हमको फ़ायदा हो जाए। बट गाइज इसमें एक प्रॉब्लम ये रहती है कि आपको ऑथेंटिसिटी पता नहीं रहती ना, ऑथेंटिसिटी क्या है, ठीक है ना। तो आपके पास देखो मार्केट में बहुत ज़्यादा चांस मिलता है, ऐसा नहीं कि आपके पास एक ही चांस मिलता है या मतलब और कोई चांस मिलेगा नहीं, बहुत सारे चांस मिलते हैं मार्केट में। तो कभी भी इस तरह की न्यूज़ को ना आप लीजिए मत, क्योंकि ऐसा करना मुझे लगता है कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम आपके साथ क्रिएट कर सकता है मार्केट में। इसलिए ध्यान रहिए, सतर्क रहिए और जेन्युइन रहिए, ईमानदारी से ट्रेड करिए, ठीक है ना। और मुझे लगता है कि अगर आप ये करेंगे, ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी अपनाइए, मेरे यूट्यूब चैनल देखते रहिए एजुकेशन के लिए, और कॉन्फिडेंट रहिए, पेशेंस रखिए, ठीक है ना, नॉलेज रखिए, स्किल रखिए, न्यूज़ का एनालिसिस करना चाहिए, जियोपॉलिटिकल इन्फॉर्मेशन समझने की कोशिश करिए, क्योंकि आप इंटरनेशनल कमोडिटीज़ में अगर आप ट्रेड करते हैं तो आपको इंटरनेशनल एक्टिविटीज़ का तो ध्यान रहना ही चाहिए, बिल्कुल रहना चाहिए, बिना उसके तो आप कर ही नहीं सकते हैं according to my analysis, right. जो लोग मुझे काफ़ी लोग पूछते हैं सर जो कैंडलस्टिक देते हैं फिर क्रूड में नेचुरल में उनका क्या, तो देखिए मैं कभी किसी के वो नहीं हूँ कि crude oil भी देखो जो आपकी, अ, कैंडलस्टिक है, अ, अगर आपको पता नहीं तो I am a candlestick pro, मैं बता देता हूँ, ठीक है। इनिशियली मैंने भी स्टार्ट किया तो मैं कैंडलस्टिक प्रो हूँ, फिर भी मैं कैंडलस्टिक कभी देखता नहीं, क्योंकि बिकॉज मुझे चीज़ें सिंपली, मुझे इसमें बहुत मज़ा आ रहा है नॉर्मल चार्ट में, बहुत ईजी रहता है मेरे लिए। मैं कहीं बाहर भी जाता हूँ तो मुझे कैंडलस्टिक ड्रॉ नहीं करनी पड़ती है, फटाफट फटाफट से मैं कर लेता हूँ, तो मेरे लिए काफ़ी कन्वीनियंट है, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन ठीक है ना, कैंडलस्टिक देखना ही है। अगर कोई मान लो कैंडलस्टिक में ही सब कुछ है, मान लो वो यही सोचता है कि भाई मैं तो कैंडलस्टिक ही करूँ और उसी पे सब कुछ करूँ, तो फिर मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है आपको। क्योंकि दोस्तों कैंडलस्टिक में मेरे को जहाँ तक पता है, मैं एक, मुझे आप इंटरमीडिएट मान लीजिए, प्रो नहीं मानता, मैं कभी अपने आप को प्रो नहीं बोलता हूँ, क्योंकि कभी बोलना भी नहीं चाहिए, हमेशा अपने आप को डाउन टू अर्थ रहना चाहिए। तो मैं नहीं मानता हूँ अपने आप को प्रो, लेकिन अगर आप मुझसे पूछे ना तो मैंने कभी कोई ऐसा आदमी नहीं देखा जो कैंडलस्टिक में लॉन्ग टर्म में कमाए। एक या दो महीने में लोग उछलते रहते हैं इधर से उधर, ठीक है ना, लेकिन मुझे नहीं लगता कि at the end long term investors सिर्फ कैंडलस्टिक से नहीं कमा सकते। तो ये candlestick is not a knowledge, it's not a fundamental, it's a technical, right. तो मुझे नहीं लगता कि टेक्निकल से आप इतना कमा सकते हो गाइस। तो बाकी सब तो आपके ऊपर है, मेरा काम है एजुकेशन देना, आप एजुकेशन लीजिए, और मेरा काम है जागरूक करना लोगों को, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें मैं अपने प्रीमियम मेंबर्स को भी बोलता रहता हूँ एडवांस में, ठीक है ना, और एजुकेट करता रहता हूँ। तो आप अपनी रिसर्च करें और लेवल्स लीजिए, आपको जो लेवल्स अच्छे रखते हैं, लेकिन with proper knowledge, you know. कभी भी किसी से, मैंने हमेशा से बोला जाता है, कभी से कभी भी ना किसी से इन्फ्लुएंस नहीं होना है। मार्केट में मैंने क्या देखा ना, लोग है ना 99% इन्फ्लुएंस होके अपना पैसा कमाते हैं। सीरियसली, सामने क्या चल रहा है, मेरा दोस्त क्या बोल रहा है, मेरा नाना क्या बोल रहा है, मेरा काका क्या बोल रहा है, मेरी काकी, मेरा शुभचिंतक क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है, बस कभी-कभी तो उसको पैसे देके कर लेते हैं लोग। अरे यार भाई, how can you do that यार, it's your money, ऐसा कभी भी ना करें गाइस, प्लीज़ ध्यान रखिए, थोड़ा जागरूक रहिए, ये आपकी मेहनत की कमाई है, हमेशा ध्यान रखिए with proper knowledge, with proper skills, technical chart analysis भी करें, न्यूज़ एनालिसिस सबसे ज़्यादा और स्ट्रैटेजी, क्योंकि मैंने हमेशा से बोला एक्सीडेंट तो वैसे भी सड़कों पे भी होते हैं, भले आपकी गलती हो या उसमें नहीं हो, लेकिन आपका एक्सीडेंट हो सकता है। लेकिन फिर उसके बाद आप मेंटेन कैसे करते हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो वही नेचुरल गैस ट्रेडिंग में होता है, आप टेक्निकल चार्ट देख लिया, आपने सब कुछ कर लिया, लेकिन एक्सीडेंट हो गया, गैप अप वही नेचुरल गैस नौ परसेंट किया, अब उसमें आप क्या करेंगे, तो उसमें ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी काम आती है ना। So with this nice full thought, this is Ajay and signing off.